हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है POCO F5, जो कि एक्चुअल सेंस में POCO F1 का सक्सेसर लगता है, क्योंकि ये बहुत ही तगड़ा स्मार्टफोन है, बहुत अच्छे स्पेक्स के साथ आता है। दिखने में भी ये फोन काफी सुंदर है, out of the box MIUI 14 के साथ आता है, जो कि features के साथ भरा हुआ है। आज इस वीडियो में मैं आपको इस फोन के 40 से ज्यादा जबरदस्त फीचर बताने वाला हूं, तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन कौन से features अच्छे लग रहे हैं। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो नई MIUI 14 की ही बात कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर नया कंट्रोल सेंटर आपको मिल जाता है, जिसमें आपको इस तरीके का म्यूजिक कंट्रोल भी देखने के लिए मिल जाता है। सेटिंग्स में अगर आप जाते हैं तो पूरा जो यूआई है वो भी थोड़ा बहुत चेंज कर दिया गया है, यहाँ पर थोड़ा ज्यादा कलरफुल दिखता है और इवन बहुत सारे नए वॉलपेपर्स भी ऐड किए गए हैं। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके वॉलपेपर्स के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये बाय डिफॉल्ट आता है। उसके साथ ही अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर भी काफी सारे नए वॉलपेपर्स आपको मिल जाएंगे। और कुछ ऐसी चीजें हैं दोस्तों जो इस फोन में मैं ऑलरेडी कस्टमाइज कर चुका हूं, तो वो सबसे पहले आपको बता देता हूं, जरूर से उनको चेंज कर लीजिए ताकि फोन आपका ज्यादा सुंदर दिखे। बाय डिफॉल्ट फोन जैसा आता है मुझे ज्यादा सुंदर नहीं लगता है वो लुक। तो यहाँ पर मैंने होम स्क्रीन लेआउट को जो है फाइव बाई सिक्स की जगह फोर बाई सिक्स के ऊपर चेंज कर दिया है। आइकन साइज मैंने थोड़ा सा यहाँ से छोटा कर दिया है ताकि आइकन्स नॉर्मल साइज के दिखें, और फोर बाई सिक्स का लुक अगर आप देखेंगे तो वो बेटर दिखता है, फाइव बाई सिक्स में ज्यादा कंजस्टेड दिखते हैं आइकन्स। चलिए अब features की बात करें तो आपको बता दूं कि इस फोन में आपको MIUI dialer देखने के लिए मिलता है, जिसका मतलब है कि आप अगर सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन यहां पर मिल जाएगा। आप ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग एनेबल कर सकते हैं और कोई भी अनाउंसमेंट इस डायलर के अंदर आपको नहीं मिलता है। क्योंकि यहां पर बहुत अच्छी क्वालिटी का एमोलेड डिस्प्ले है तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी आपको दिया गया है। सेटिंग्स में एओडी का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, बाय डिफॉल्ट डिसेबल है, इसको यहां से इनेबल कर लीजिए। काफी सारे डिफरेंट तरीके के ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, एनालॉग और डिजिटल क्लॉक्स हैं या फिर कलाइडोस्कोप के ऑप्शंस हैं या फिर कोई भी बैकग्राउंड अगर आप सेलेक्ट करना चाहते हैं आप अपने कस्टम एओडीज भी यहां से बना सकते हैं। उसी के साथ नोटिफिकेशन इफेक्ट का भी ऑप्शन है जो कि बाय डिफॉल्ट ये ब्लू कलर के ऊपर सेलेक्ट किया गया है। जब भी आपका फोन बंद है और कोई नोटिफिकेशन आता है तो इस तरीके का नोटिफिकेशन लाइट आप एनेबल कर सकते हैं और यहाँ पर तीन तरीके के ऑप्शंस हैं जिनमें से कोई भी आप चूज कर सकते हैं। इस फोन में एक बहुत ही सुंदर दिखने वाला साइड बार आपको दिया गया है जो कि अगेन बाय डिफॉल्ट डिसेबल है। सेटिंग्स में अगर आप एडिशनल सेटिंग्स के अंदर फ्लोटिंग विंडोज के अंदर जाते हैं, यहां पर आपको साइड बार का ऑप्शन मिलेगा, इसको यहां पर आपको ऑलवेज शो के ऊपर सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहां पर अगर आप देखेंगे कुछ इस तरीके का साइड बार आपको मिलता है। मुझे ये साइड बार बहुत ही अच्छा दिखता है, इसके अंदर आइकन्स वगैरह आपको मिल जाते हैं और इसकी सबसे बड़ी खासियत जो आपको पता है, कोई भी ऐप अगर आप इस साइड बार के अंदर से ओपन करते हैं तो वो डायरेक्टली फ्लोटिंग विंडो की फॉर्म में ओपन होती है, जिसका मतलब है कि फ्लोटिंग विंडोज का सपोर्ट भी इस फोन में दिया गया है। फ्लोटिंग विंडोज को वैसे आप रिसेंट्स में से भी यूज कर सकते हैं, किसी भी ऐप के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप ये थर्ड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो भी कोई भी ऐप फ्लोटिंग विंडो में आप ओपन कर सकते हैं। और इसको अगर आप मिनिमाइज करते हैं तो एक मैंने नई चीज देखी, इस तरीके का एक छोटा सा आइकन बन जाता है ऐप का जो कि अगेन काफी सुंदर दिखता है और इसको इस तरीके से आप कहीं भी प्लेस कर सकते हैं। अब इस साइड बार को यूज करने के दो और बड़े अच्छे फायदे हैं। पहला है वीडियो टूल बॉक्स का। अगर आप कोई भी एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं जिसमें आप वीडियोस प्ले कर रहे हैं, लेट्स से मैं यूट्यूब के अंदर कोई वीडियो प्ले कर रहा हूं, तो यहां पर अगर मैं साइड बार यूज करता हूं तो मुझे वीडियो स्पेसिफिक काफी सारे एक्स्ट्रा features मिल जाते हैं। और इसमें सबसे बढ़िया फीचर जो है वो है play video sound with screen off का, मतलब कि स्क्रीन को बंद करके बैकग्राउंड में आप सिर्फ म्यूजिक प्ले कर सकते हैं, जो कि यूट्यूब प्रीमियम जैसा एक फीचर है, यहां पर आप फ्री में यूज कर सकते हैं। और दूसरा यूज केस आपको इसका गेम्स के अंदर मिल जाएगा। अगर आप कोई भी गेम प्ले कर रहे हैं तो गेम के अंदर अगर आप साइड बार ओपन करते हैं तो साइड बार के साथ साथ आपको गेमिंग के लिए कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ पर अगेन काफी सारे ऑप्शंस हैं, आप परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हैं, मेमोरी को क्लियर कर सकते हैं, या फिर ब्राइटनेस वगैरह के कंट्रोल्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। वाईफाई का कंट्रोल है, इवन वॉइस चेंजर अगर आप यूज करना चाहते हैं उसका ऑप्शन भी यहाँ पर आपको दिया गया है। एक और चीज जो मुझे इस फोन में अच्छी लगी, इस फोन में आपको बैक टैप वाला शॉर्टकट भी दे रखा है, मतलब फोन के बैक के ऊपर टैप करके आप कुछ एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। सेटिंग्स में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जेस्चर शॉर्टकट्स के अंदर आपको बैक टैप का ऑप्शन मिल जाएगा और सिर्फ डबल टैप ही नहीं, यहाँ पर आपको ट्रिपल टैप का भी ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन हैं जिनमें से आप कुछ सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आप डबल टैप करेंगे तो आप कोई शॉर्टकट यूज कर सकते हैं, या फिर अगर आप ट्रिपल टैप करेंगे तो आप एक डिफरेंट शॉर्टकट यूज कर सकते हैं। क्योंकि इस फोन में एक फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर है तो इस फिंगरप्रिंट सेंसर के लिए भी आपको एक डबल टैप जेस्चर दिया गया है। यहां पर ही जेस्चर के अंदर आपको मिल जाएगा और इसके अंदर भी सेम ऑप्शंस आपको मिलते हैं, जो भी शॉर्टकट आप चाहें उसको यहां से भी एनेबल कर सकते हैं। इस फोन में सुंदर सी डिस्प्ले के साथ स्पीकर्स भी काफी अच्छी क्वालिटी के दिए गए हैं और उनकी क्वालिटी को और एनहेंस करने के लिए यहाँ पर आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट दे रखा है। ये स्पीकर्स के अंदर भी काम करता है, ईयरफोन्स के अंदर भी काम करेगा। यहाँ पर प्रीसेट्स वगैरह भी आपको मिल जाते हैं और इवन इक्वलाइजर आपको दे रखा है। अगर आप साउंड का जो आउटपुट है उसको कस्टमाइज करना चाहते हैं तो काफी अच्छे से इस फोन में कर सकते हैं। वैसे साउंड से रिलेटेड इस फोन में एक और बड़ा ही जबरदस्त फीचर आपको दिया है। सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर साउंड असिस्टेंट के अंदर अगर आप जाते हैं तो आप मल्टीपल ऑडियो सोर्सेज को एनेबल कर सकते हैं। जनरली फोन्स में क्या होता है, जब एक ऐप में बैकग्राउंड में म्यूजिक प्ले हो रहा है और आप किसी दूसरी ऐप में म्यूजिक प्ले कर देते हैं तो बैकग्राउंड का म्यूजिक बंद हो जाता है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो आप दो ऐप्स का म्यूजिक एक साथ भी प्ले कर सकते हैं, मतलब बैकग्राउंड का सॉन्ग्स वगैरह कभी बंद नहीं होंगे। इवन दोनों के साउंड को आप मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं अगर आप इस ऑप्शन को एनेबल रखते हैं। इस फोन में दोस्तों जो हैप्टिक मोटर है वो भी काफी अच्छी क्वालिटी की दी गई है और उसको बेटर करने के लिए एक और अच्छा फीचर जो इस फोन में दे रखा है, यहाँ पर साउंड सेटिंग्स में आप हैप्टिक फीडबैक के लेवल को भी कम या ज्यादा कर सकते हैं। तो कितना स्ट्रॉन्ग हैप्टिक फीडबैक आपको चाहिए उसको आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। Android 13 का जो थीम्ड आइकन्स वाला फीचर है दोस्तों वो भी इस फोन में आपको दिया गया है। होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप सेटिंग्स में जाते हैं, आइकन साइज के अंदर आपको बैकग्राउंड कलर का एक ऑप्शन मिलेगा।
इसको अगर आप चेंज कर देंगे, लेट्स से मैं ग्रीन में सेट कर देता हूं, तो आपके जो भी आइकन्स थीम्ड आइकन्स को सपोर्ट करते हैं वो ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएंगे और उनका जो बैकग्राउंड है, जो भी कलर आपने सेट किया है उसमें चेंज हो जाएगा। हालांकि यहाँ पर सारे आइकन्स इसको सपोर्ट नहीं करते, लेकिन काफी सारे आइकन्स के अंदर ये यूज आप कर सकते हैं। होम स्क्रीन सेटिंग्स के अंदर एक और अच्छा फीचर आपको दे रखा है जो कि है अरेंज आइटम्स इन रिसेंट्स का। बाय डिफॉल्ट अगर आप रिसेंट्स में जाते हैं तो आपकी जो सारी ऐप्स हैं वो इस तरीके से वर्टिकली अरेंज्ड रहती हैं। इसका अरेंजमेंट आप चेंज कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो हॉरिजॉन्टली इनको सेट कर सकते हैं और इस तरीके से आपका व्यू जो है वो चेंज हो जाएगा। इस फोन में 5G की कनेक्टिविटी तो अच्छी मिलती ही है, लेकिन उसी के साथ अगर मैं 4G की बात करूं तो यहाँ पर three C A four G plus का सपोर्ट दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्टीपल बैंड्स का सपोर्ट आपको मिल जाता है। तो 4G अगर आप यूज कर रहे हैं तो आपकी नेटवर्क स्पीड काफी अच्छी रहेगी। वैसे इस फोन में इंटरनेट स्पीड को और बेटर करने के लिए एक बहुत ही जबरदस्त फीचर दे रखा है। सेटिंग्स में वाईफाई के अंदर नेटवर्क एक्सेलरेशन के अंदर आपको फीचर मिलता है dual band wifi speed boost का। आप इस फोन में एक टाइम पे दो वाईफाई के साथ कनेक्ट कर सकते हैं ताकि आपको बेहतर स्पीड मिले। अगर एक वाईफाई डाउन हो जाता है तो भी आपका नेट चलता रहे और दोनों की स्पीड यूज करके आप ज्यादा तेज इंटरनेट भी यूज कर पाए। उसी के साथ डायरेक्ट वाईफाई टेथरिंग का सपोर्ट भी दे रखा है, मतलब कि अगर आप हॉटस्पॉट ऑन करते हैं, आपका वाईफाई ऑन है तो वाईफाई बंद नहीं होगा, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे भी शेयर कर सकते हैं। अपने फोन को आप वाईफाई एक्सटेंडर की तरह भी यूज कर सकते हैं। अगर आप भी मेरी तरह ऑटो ब्राइटनेस अपने फोन में ऑफ रखते हैं तो एक और फीचर इस फोन में बहुत अच्छा दिया गया है। सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर ब्राइटनेस लेवल के अंदर आपको सनलाइट मोड मिल जाता है। कभी-कभी जब आप एकदम से सनलाइट में चले जाते हैं तो आपके फोन की स्क्रीन बिल्कुल डार्क हो जाती है। उस कंडीशन को प्रिवेंट करने के लिए आप ये सनलाइट मोड यूज कर सकते हैं। अगर आपका फोन एकदम से डार्क हो जाएगा, फोन ऑटोमेटिकली उसको सेंस करके आपके फोन की ब्राइटनेस बढ़ा देगा, इवन if अगर आपने ऑटो ब्राइटनेस को ऑफ रखा है। डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर एक और चीज मैंने नोटिस किया दोस्तों, इस फोन के कलर्स को आप काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप कलर स्कीम के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको विविड, सैचुरेटेड, स्टैंडर्ड, उसके बाद एडवांस सेटिंग्स के अंदर अगर आप जाएंगे तो आपको original, P three, S R G B और इवन इसके अंदर हर चीज को कस्टमाइज करने का ऑप्शन आपको दे रखा है। तो इस फोन में मैंने देखा कि कलर्स को आप काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। और इन डिस्प्ले सेटिंग्स में सबसे बढ़िया फीचर जो आपको दिया गया है वो है ए आई इमेज इंजन का। आप इस फोन में अगर H D R videos play कर रहे हैं तो इस फीचर को जरूर से एनेबल कर दीजिए। हालांकि बैटरी थोड़ा ज्यादा यूज होगा, लेकिन अगर आप एच डी आर वीडियोस देख रहे हैं तो इस फीचर को एनेबल करने के बाद आपकी वीडियोस के कलर्स काफी ज्यादा एनहेंस हो जाएंगे और इवन जो एच डी आर परफॉर्मेंस है वो भी बेहतर हो जाएगी। इस फोन में दोस्तों एक से ज्यादा लोग भी अपना फेस अनलॉक यूज कर सकते हैं। सेटिंग्स में पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर अगर आप जाते हैं, आप देखेंगे एक फेस मैंने ऑलरेडी अपना रजिस्टर कर रखा है। अगर मैं चाहूं तो ऐड फेस डाटा के ऊपर टैप करके एक और पर्सन का फेस रजिस्टर कर सकता हूं। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर आपको प्राइवेसी प्रोटेक्शन का भी एक ऑप्शन दिया गया है, जिसके अंदर आप अपनी फाइल्स को भी हाइड कर सकते हैं, जैसे कि मैसेजेस, फोटोज, फाइल्स, नोट्स, किसी भी चीज को अगर आपको हाइड करना है तो आप इस फीचर की मदद से कर पाएंगे। सेटिंग्स के अंदर अगर आप ऐप्स के अंदर जाते हैं तो यहां पर एक अच्छा ऑप्शन आपको मैनेज होम स्क्रीन शॉर्टकट्स का दे रखा है। अब आपके होम स्क्रीन के ऊपर काफी सारी ऐसी ऐप्स रहती हैं जिसको आप अनइंस्टॉल नहीं कर सकते।
इस फोन में अच्छी चीज ये है कि आप उनके आइकन्स को गायब कर सकते हैं, जैसे कि थीम्स अगर आप यूज नहीं करते हैं या फिर ये सर्विस का ऑप्शन है, डाउनलोड्स का ऑप्शन है, ऐप वर्ल्ड का ऑप्शन है, म्यूजिक का ऑप्शन है, ये सब डिसेबल कर दीजिए। इसके बाद अगर आप ऐप ड्रॉअर में जाएंगे तो वो सब ऐप्स गायब हो जाएंगी। ऐप सेटिंग्स के अंदर ही आपको डुअल ऐप्स का ऑप्शन भी दे रखा है, जो कि इस फोन में सबसे बढ़िया तरीके से काम करता है। आप सिर्फ Social Media ही नहीं, किसी भी ऐप का डुअल ऐप क्रिएट करके उसके दो अकाउंट्स अपने फोन में यूज कर सकते हैं। और ऐप सेटिंग्स के अंदर ही आपको ऐप लॉक का ऑप्शन भी दे रखा है। अगर आप ऐप्स को लॉक करना चाहते हैं उसके लिए भी आपको किसी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं है। इस ऐप लॉक की मदद से ही आप वो चीज बड़े अच्छे से कर सकते हैं। इवन फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस डाटा भी इसमें काम करता है। सेटिंग्स में अगर आप एडिशनल सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ पर आपको काफी सारे जेस्चर शॉर्टकट्स का ऑप्शन भी दिया गया है, जैसे कि गूगल असिस्टेंट को यूज करने के लिए आपको शॉर्टकट यूज कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट कैप्चर करने के लिए भी आपको शॉर्टकट एनेबल कर सकते हैं, पार्शियल स्क्रीनशॉट के लिए आपको एक जेस्चर दिया गया है जो कि है थ्री फिंगर से आप इस तरीके से टैप करके रख सकते हैं, और इवन कैमरा या टॉर्च को ऑन करने के लिए भी आप जेस्चर को एनेबल कर सकते हैं। एडिशनल सेटिंग्स के अंदर ही आपको वन हैंडेड मोड का ऑप्शन भी मिल जाता है, जो कि अब नया आईओएस जैसा फीचर है। आईओएस में जैसा रीचेबिलिटी का फीचर होता है, तो इस तरीके से अगर आप स्वाइप करेंगे तो पूरी की पूरी स्क्रीन आपकी नीचे आ जाती है और एक हाथ से फोन यूज करना काफी आसान बन जाता है। अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं, उसमें स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो स्क्रीन रिकॉर्डर भी काफी अच्छी क्वालिटी का इस फोन में आपको दे रखा है। रेजोल्यूशन मैक्सिमम फुल एचडी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन वीडियो क्वालिटी की अगर आप बात करें तो यहाँ पर हंड्रेड एमबीपीएस तक आप जा सकते हैं। साउंड सोर्स आप माइक या सिस्टम साउंड दोनों में से कोई एक रिकॉर्ड कर पाएंगे और फ्रेम रेट मैक्सिमम आप थर्टी एफपीएस का रिकॉर्ड कर पाएंगे। एडिशनल सेटिंग्स के अंदर ही आपको यहाँ पर मेमोरी एक्सटेंशन का ऑप्शन भी मिल जाता है, जो कि वर्चुअल रैम वाला ऑप्शन है। बाय डिफॉल्ट इसको एनेबल करके थ्री जीबी के ऊपर सेटअप कर रखा है। अगर आप चाहें तो इसको बंद कर सकते हैं या फिर मैक्सिमम आप पांच जीबी तक रैम को इस फोन में एक्सपेंड कर सकते हैं। यहाँ पर ही आपको दोस्तों सेकंड स्पेस का फीचर भी मिल जाता है। अगर एक ही फोन को दो लोग यूज करना चाहते हैं तो ये फीचर काफी अच्छे से काम करता है। मैंने पहले भी इस फीचर को काफी बार एक्सप्लेन किया है। अगर आपको कुछ और पूछना है इसके बारे में तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। और आपको इस फोन में दोस्तों स्क्रोलिंग स्क्रीनशॉट का सपोर्ट भी मिल जाता है। कोई भी नॉर्मल स्क्रीनशॉट जब आप कैप्चर करते हैं तो यहाँ पर आपको स्क्रोल का ऑप्शन मिल जाएगा, फोन ऑटोमेटिकली स्क्रॉल करना शुरू कर देगा और जब भी आप डन के ऊपर टैप करेंगे उतनी स्क्रीन आपकी एक ही स्क्रीनशॉट में कैप्चर हो जाएगी। चलिए दोस्तों कैमरा के भी बहुत अच्छे features हैं जो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहली चीज, काफी सारे लोग फोन को दूर रख के फोटोज को कैप्चर करते हैं, उसके लिए एक बढ़िया फीचर यहां पर आपको वॉइस शटर का दे रखा है। अब आप इस फीचर को ऑन करके जस्ट चीज बोल के एक फोटो कैप्चर कर सकते हैं इस तरीके से। इस फोन में क्योंकि मल्टीपल सेंसर्स आपको दिए गए हैं तो उनको यूज करने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन दे रखा है, जैसे कि अल्ट्रा वाइड अगर आपको यूज करना है तो यहाँ पर ऑप्शन है, अगर आपको मैक्रो यूज करना है तो इसके अंदर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा। ये सब जो लेंसेज हैं वो आप वीडियो मोड में भी यूज कर सकते हैं। वीडियो के अंदर भी यहाँ पर अल्ट्रा वाइड और यहाँ पर आपको मैक्रो का मोड दिया गया है। कैमरा का जो यूआई है उसको भी आप इस फोन में कस्टमाइज कर सकते हैं। मोर के अंदर अगर आप ये एडिट का ऑप्शन प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आप अपना फ्यूचर लेआउट सेलेक्ट कर सकते हैं। उसी के साथ कैमरा मोड्स को आपको किस तरीके से देखना है मोर के टैब में या फिर मोर के पैनल में, उसको आप चेंज कर सकते हैं। कैमरा का जो टॉगल्स का कलर है उसको आप चेंज कर सकते हैं, या फिर इवन जब आप फोटो कैप्चर करते हैं उसका साउंड भी आप यहां से चेंज कर सकते हैं। इस फोन में जो डॉक्यूमेंट्स मोड दिया गया है वो वन ऑफ द बेस्ट है।
आप इस फोन में जब डॉक्यूमेंट को किसी को कैप्चर करते हैं उसको प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वाटर मार्क ऐड करने का ऑप्शन मिलता है। उसी के साथ अगर आप ब्लैक एंड व्हाइट आप कैप्चर करना चाहते हैं या फिर टेक्स्ट अगर है तो उसको एनहेंस्ड मोड में कैप्चर करना चाहते हैं, वो सब चीजें भी आप कर सकते हैं। मोड्स के अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर स्लो मोशन वीडियोस का सपोर्ट भी दिया गया है। हालांकि सिर्फ रियर कैमरा से आप कैप्चर कर सकते हैं और मैक्सिमम 240 एफपीएस तक का सपोर्ट है जो कि आप फुल एचडी क्वालिटी तक रिकॉर्ड कर सकते हैं। एक और बढ़िया मोड जो मुझे यहाँ पर लगता है वो है प्रो मोड, और आपको पता है कि मुझे ज्यादा अच्छा लगता है जब प्रो मोड को आप वीडियोस में भी यूज कर पाए, तो वो ऑप्शन भी यहाँ पर आपको दे रखा है। तो क्रिएटिव वीडियोस आप कैप्चर कर सकते हैं। हालांकि फ्रंट कैमरा के लिए यहाँ पर आप प्रो मोड भी यूज नहीं कर सकते हैं। उसी के साथ दोस्तों मोड्स में अगर आप देखेंगे तो आपको वीडियोस के लिए और भी काफी अच्छे मोड्स दे रखे हैं, जैसे कि शॉर्ट वीडियोस का एक मोड है। अगर आपको वीडियोस को कैप्चर करते हुए स्लो या फास्ट करना है तो वो आप कर सकते हैं, या फिर अगर आप व्लॉग मोड यूज करते हैं तो आपको छोटे छोटे पार्ट्स वीडियोस के कैप्चर करने हैं डिफरेंट डिफरेंट, और फोन अपने आप उनको एडिट करके इस तरीके से एक व्लॉग क्रिएट कर देता है इस व्लॉग मोड की मदद से। चलिए दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से कर दीजिएगा, बहुत एफर्ट्स लगते हैं। और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन कौन से features बहुत अच्छे लगे। चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं अगर आप ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।